Hey guys, welcome to world IQ. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं लेटेस्ट भर्ती की, जो कि निकाली गई इंडियन नेवी की तरफ से ट्रेड्समैन मेट की पोस्ट पर 2021 की लेटेस्ट वैकेंसीज आ चुकी है, जिसे कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। बम्पर वैकेंसी है गाइस अठारह ग्यारह सौ उनसठ पोस्ट के लिए, जिसे कि ऑल कैंडिडेट एलिजिबल इंडिया के किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ग्रेट अपॉर्चुनिटी आप सबके लिए निकल कर आ चुकी है। तो चलिए इस वीडियो में टोटली डिस्कस करने वाले हैं कौन कौन से लोग एलिजिबल हैं होंगे अप्लाई करने के लिए, क्या क्वालिफिकेशंस रखी गई है, सिलेक्शन प्रोसेस, एज लिमिट, आपको सैलरी कितनी मिलेगी और इसका जो फॉर्म है आपको कैसे फिल करनी है, टोटली डिस्कस करने वाले हैं। Let start now. इससे पहले मैं बता दूं, चैनल पे आप नए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर दें, ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब की अपडेट आपको पल पल मिलते रहे। तो गाइस ये रही Official Notification देख सकते हैं, द इंडियन नेवी सिविलियन, ये ग्रुप सी की पोस्ट पर आउट की गई है, जो कि T M M zero one two thousand twenty one की लेटेस्ट भर्ती है और सभी कैंडिडेट एलिजिबल हैं, ग्रुप सी लेवल मैंने बताया। और इसमें जब आपकी सिलेक्शन होगी गाइस तो मिक्स जो आपकी सैलरी मिलेगी मैक्सिमम अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ के बीच में फर्स्ट इन हैंड सैलरी होने वाली है। चलिए इसमें पोस्ट की मैं बात करूं, सबसे पहले पोस्ट निकल के आती है आपका कमांड में, जो कि ईस्टर्न नेवल कमांड है। यहाँ पर 710 के लिए टोटल पोस्ट है, जहाँ पर जनरल के लिए 303 है, एससी के लिए 116, एसटी सत्तावन है, ओबीसी 163 और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए 71 वैकेंसीज है। नेक्स्ट है वेस्टर्न आपका नेवल कमांड में, वहाँ जनरल के लिए 133 वैकेंसी है, 48 है एससी, 24 है एसटी के लिए, 87 ओबीसी और 32 है ईडब्ल्यूएस। टोटल 324 पोस्ट में आपका नेवल कमांड में, जो कि वेस्टर्न में निकली हुई है। सदर्न नेवल कमांड में बात करूं तो जनरल के लिए 57 है, 16 वैकेंसी एससी के लिए, 2 वैकेंसी एसटी के लिए है, एससी के लिए 16 है, ओबीसी 37 और आपका 13 वैकेंसी यानी कि 13 वैकेंसी ईडब्ल्यूएस में है। टोटल 125 वैकेंसीज आपकी सदर्न कमांड में। टोटल में बात करूं तीनों कमांड में तो ग्यारह सौ उनसठ पोस्ट के लिए बम्पर वैकेंसीज आउट की गई है गाइस। इसमें मैं एज लिमिट की मैं बात करूं तो 18 साल से लेकर 25 साल के कैंडिडेट एलिजिबल अप्लाई करने के लिए, जिसमें से एज रिलैक्सेशन दी जाएगी, जैसे कि एस टी एस सी वालों को 5 ईयर की दी जाएगी और ओबीसी वालों को कैंडिडेट को 3 ईयर की रिलैक्सेशन दी जाएगी। अगर आप पीडब्ल्यू कैंडिडेट हैं तो आपको 10 ईयर की रिलैक्सेशन दी जाएगी, जो कि सिमिलर गवर्नमेंट गाइडलाइंस के हिसाब से आपको मिलने वाली है। क्वालिफिकेशंस की डिस्कस करूं, simply tenth pass with ITI pass out होनी चाहिए। ध्यान रहे आपका टेंथ पास कर चुके हैं, साथ में ITI ज़रूरी है, सिर्फ टेंथ पास कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकते हैं। काफ़ी कॉम्प्लीमेंट्री क्वेश्चन है, कब से वीडियोस पे कमेंट आ रहे हैं सर टेंथ पास हूँ क्या अप्लाई कर सकते हो, तो जी नहीं guys, tenth pass candidate eligible नहीं है। टेंथ पास के साथ आपने ITI किसी भी ट्रेड से आपने किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, चाहे वो एनसीवीटी से हो, एससीवीटी हो, सभी आप कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी भी कुछ रखा गया है दो सौ पाँच रुपये, जो कि general OBC EWS only male candidate को पेमेंट करना है। Otherwise ST SC PWD ex serviceman और सभी कैटेगरी की वीमेन कैंडिडेट को कोई भी पेमेंट नहीं करना, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट वो अपना जो फॉर्म है फिल कर सकते हैं। पेमेंट मोड जो होगा टोटली ऑनलाइन होने वाला है, क्योंकि आपका यहाँ पे फॉर्म भी ऑनलाइन फिल होगा। एग्जामिनेशन सिटी की मैं बात करूं तो एग्जामिनेशन सिटी आपकी होगी डिफरेंट स्टेट में होने वाली, यानी कि आपकी स्टेट में ज़रूर होगी, आपकी स्टेट में भी कम से कम एक सेंटर यहां पे बनाया जाएगा, होपफुली चाहे चाहे वो कैपिटल हो या फिर कोई पॉपुलर सिटी हो। सिलेक्शन प्रोसेस की मैं बात करूं तो जितने भी कैंडिडेट फॉर्म फिल करेंगे टोटली उसका सिलेक्शन जो बेसिस होगा वो स्क्रीनिंग की जाएगी, यानी फॉर्म की पहले स्क्रूटनी होगी। फॉर्म की स्क्रूटनी इसका मतलब मार्क्स बेसिस पे नहीं लिया जाएगा, सिंपल बेसिस पे बेसिक क्राइटेरिया होगा, जैसे कि वो किस बेसिस पे फॉर्म फिल किए हैं, उसकी क्वालिफिकेशंस क्या रहने वाली है, ITI किए हुए हैं, साथ में उनकी जो डिग्री क्या है, मार्क्स कितने हैं, ये कभी भी मैटर नहीं करता। उनकी प्रोफाइल मैटर करता है, फ़ोटो उन्होंने कैसा यहाँ पे अटेस्टेड किया है, डॉक्यूमेंट्स कैसे अपलोड किए हैं, फॉर्म फिल में क्या होने वाला है, एज लिमिट, यही सब ज़्यादा बेसिक क्राइटेरिया होगा। फॉर्म आपका आपका सही से फिल हो गया तो आप आराम से एग्जाम क्वालिफाई कर जाएंगे। फॉर्म में मिस्टेक होती है तो आपकी प्रॉब्लम हो सकती है, सिर्फ इतना ध्यान रखिए। ये नहीं मैटर करता कि सर ITI में मेरा इतना परसेंट है तो होगा कि नहीं, सबका होगा, टेंशन मत लीजिए। उसके बाद आपकी एग्जाम्स के लिए शॉर्टलिस्टेड किए जाएंगे स्क्रीनिंग के बाद, और फिर आपकी एग्जाम्स होगी, हंड्रेड मार्क्स का एग्जाम होगा जिसमें से चार पार्ट होते हैं। फर्स्ट पार्ट में आपकी जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग पूछी जाएगी, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन होने वाला है, और आपकी क्वांटिटिव एबिलिटी होगी जो कि मैथ होगा ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन। उसके बाद general English and comprehension twenty five question का होगा, twenty five marks. General awareness twenty five question, twenty five marks. Total hundred question आपको पूछे जाने वाले हैं, टोटली एमसीक्यू वाइज क्वेश्चन रहेंगे। ये सेपरेट सिलेबस की आप वीडियो चाहते हैं तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, हो सके मैं सेपरेट की वीडियो आप सबके लिए world IQ पर ले आऊँगा। इस फॉर्म फिल की मैं बात करूं तो फॉर्म इसका स्टार्ट हो रही है बाईस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को, तो जो भी कैंडिडेट फॉर्म फिल करना चाहते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। बाईस फरवरी को यूट्यूब पे वीडियोस आने वाली है world IQ पे, तो चैनल से जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसकी जो लास्ट डेट है सात मार्च दो हज़ार इक्कीस तक रखी गई है, तो काफ़ी कम टाइम है आप सबके लिए जो कि दिया गया है। तो जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं जल्दी से अप्लाई कीजिएगा, बिल्कुल सावधानीपूर्वक अप्लाई करना है। तो फुली गाइस यही जनरल इन्फॉर्मेशन है, समझ आ चुका होगा। इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट लगे आप कमेंट कर सकते हैं, पूरी हेल्प की जाएगी। अदरवाइज वीडियो पसंद आई हो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों तक शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।